हाथरस जिले में पशु विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों द्वारा वर्ष 2008 से 2018 तक शहर में चलाए गए पशु टीकाकरण के अभियान के दौरान 19 लाख पैंतालीस हजार का घोटाला सामने आया है। जिला अधिकारी प्रवीण कुमार लक्षकार ने तत्कालीन पशु अधिकारी सहित 19 अन्य विभागीय कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि हाथरस जिला अधिकारी प्रवीण कुमार लक्षकार को शिकायत मिली कि वर्ष 2008 से 2018 तक शहर में चले पशु टीकाकरण अभियान में लाखों रुपयों का घोटाला वाहनों के किराए, पेट्रोल, डीजल के नाम पर किया गया। शिकायत पर संज्ञान लेते हुए जिला अधिकारी हाथरस प्रवीण कुमार लक्षकार ने मामले की जांच मुख्य विकास अधिकारी राम भरोसे भास्कर से कराई तो हाथरस पशु विभाग में 2008 से 18 तक चलाए गए अधिकारियों द्वारा पशु टीकाकरण अभियान में उन्नीस लाख पैंतालीस हजार रुपये का घोटाला सामने आया। जांच रिपोर्ट में यह भी सामने आया कि पशु चिकित्सा अधिकारियों और लेखाकारों की मिली भगत से फर्जी बिल लगाकर भुगतान होने शुरू हो गए। बिना यात्रा के ही चार पहिया वाहनों में डीजल डलवाने के फर्जी बिल डाल दिए गए। वही फर्जी ढंग से वाहन किराए पर कागजों में दिखाए गए हैं।
देखिए, एक व्यक्ति द्वारा शिकायत की गई थी कि 2008-9 से लेकर 2018 तक जो टीकाकरण हुआ है और उसमें जो वाहन लगे हैं उसमें घोटाला हुआ है।
अरे लेखपाल है ना वहाँ हमारे साथ लेखपाल को कुछ नहीं करना होगा। अगर हम करें कोई अपनी क्षेत्र में परमाइश करना चाह रहा है तो लेखपाल लेखपाल ये अपना का फोटो है, एस डी एम का बाहर डायरेक्ट को स्टॉप है, ठीक और उसे फ़ोन बता दीजिएगा, उसकी उसको अवगत करा दिया जाएगा।
तो उसकी मैंने जांच पहले एआरटीओ से कराई और एआरटीओ की जांच में ये पाया गया कि कुछ ऐसे पंजीकृत वाहन हैं जिनको भुगतान किया गया है। उसके बाद मैंने पीडीडीआरडी और सहायक वरिष्ठ कोषाधिकारी की टीम बना करके जांच कराई और उसमें उन्नीस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये का फर्जी भुगतान पाया गया है और।
हाँ देख लीजिए निकाल के आ।